ssc में आपका स्वागत है। मैं Arvind Singh आज आपके साथ oceans के बारे में डिस्कस करूंगा, mahasagar के बारे में आज हम लोग डिस्कस करेंगे। अगर आप मुझे सोशल मीडिया पर कनेक्ट करना चाहते हैं तो फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पे इन आईडीज़ पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। इसके साथ साथ आपको बताते हुए हमें खुशी हो रही है कि हमारे इस यूट्यूब चैनल पे अब इलेवन ट्वेल्थ के पीसीएमबी के साथ साथ जनरल कंपटीशन के सभी सब्जेक्ट्स के वीडियोस अपलोड हो रहे हैं। और आपको अगर वीडियो अच्छा लगता है तो अपने फ्रेंड्स तक शेयर कीजिए। इसके साथ अगर आप सभी वीडियोस के पीडीएफ चाहते हैं तो उसके लिए डिस्क्रिप्शन में हमारे whatsapp group का लिंक दिया गया है, उसको क्लिक कीजिए, हमारे whatsapp group को ज्वाइन कीजिए, वहाँ से आप पीडीएफ ले सकते हैं। पीडीएफ हिंदी और इंग्लिश दोनों में अवेलेबल रहेगा। Oceans के बारे में देखते हैं तो सबसे पहले पता होना चाहिए कि mahasagar किसे कहते हैं, ocean क्या होता है। तो इसका डेफिनेशन होता है the ocean is a huge body of salt water that covers about 71% of earth surface. इसका मतलब होता है कि mahasagar एक बहुत बड़ा हिस्सा होता है जिसमें नमकीन जल होता है, जिसमें खारा पानी होता है और जो पृथ्वी का लगभग 71% भाग को घेरे हुए है, टू बी एग्जैक्ट 70.8% हिस्से को कवर किए हुए है। अब एक छोटा सा क्वेश्चन आपसे एग्जामिनेशन में पूछा जा सकता है, व्हाट इज ओशनोलॉजी और ओशनोग्राफी। तो इसका मतलब होता है कि the study of physical and biological aspects of ocean is called oceanography और ओशनोलॉजी। मतलब कि अगर समुद्र के भौतिक, मतलब कि वो कैसा दिखता है, उसका पानी में नम-, नमक की मात्रा कितनी है, ये सभी चीज़ पढ़े, या जैविक मतलब उसमें जो बायोडाइवर्सिटी है उसके बारे में आप जानने की कोशिश करते हैं, तो इसको आप क्या बोलते हैं, समुद्र शास्त्र या ओशनोलॉजी कहते हैं। अब एक छोटा सा क्वेश्चन आता है कि इज सी और oceans आर डिफरेंट और सेम, मतलब समुद्र और mahasagar क्या दोनों सेम हैं या अलग-अलग हैं। तो उसके लिए मैंने एक छोटा सा पॉइंट यहाँ नोट किया हुआ है, seas are smaller than oceans, मतलब समुद्र जो होते हैं वो mahasagar से छोटे होते हैं, and are usually located where the land and ocean meet. और वो कहाँ पे होते हैं समुद्र, तो जहाँ पे mahasagar और ज़मीन भूमि मिलते हैं वहाँ पे ये लोकेटेड होते हैं। जैसे आपने नाम सुना होगा रेड सी, लाल सागर का, अरेबियन सी, अरब सागर का, तो ये सारे सीज के एग्जाम्पल्स होते हैं। इस स्लाइड में हमने दो फोटोज़ दिखाई हैं, एक है कैस्पियन सी का, दूसरा है डेड सी का, मृत सागर का और कैस्पियन सागर का। अब देखिएगा, मैंने कहा कि oceans का पार्ट होता है जो कि जाके लैंड को टच करता है, लेकिन यहाँ देखिएगा ये दोनों ocean के पार्ट नहीं है, लेकिन इनको सी कहा जाता है। ठीक है, ये चीज़ आप लोग ध्यान रखिएगा।
अगर oceans की बात करें तो आपको पता होगा कि टोटल फाइव oceans हैं, पांच mahasagar हैं टोटल। कौन कौन से? तो Pacific Ocean, Atlantic Ocean, Indian Ocean, Southern या Antarctic Ocean और लास्ट में आता है arctic ocean. अब ध्यान रखिएगा कि ये एरिया के अकॉर्डिंग डिसेंडिंग ऑर्डर में है, मतलब सबसे पहला जो है वो सबसे बड़ा है Pacific Ocean, उसके बाद वाला उससे छोटा है और सबसे लास्ट वाला सबसे छोटा है। तो आपसे क्वेश्चन किया जाए सबसे बड़ा mahasagar, तो आंसर होगा Pacific Ocean, मतलब प्रशांत mahasagar, और सबसे छोटा mahasagar तो arctic Ocean, मतलब arctic mahasagar. Oceans cover approximately 70.8% और 360 million square kilometers of earth surface with a volume of about 1370 million cubic kilometers. The average depth of these extensive bodies of sea water is about 3.8 kilometers. इसका मतलब होता है कि जो समुद्र है, mahasagar है, उसका आयतन कितना है तो 1370 मिलियन क्यूबिक किलोमीटर है और साथ-साथ ये पूरे पृथ्वी का 70.8% हिस्सा या 361 मिलियन वर्ग किलोमीटर को कवर करते हैं। एक छोटा सा पॉइंट आप हमेशा और याद रखिएगा कि समुद्र की जो औसत गहराई होती है, mahasagar की जो औसत गहराई होती है वो 3.8 किलोमीटर, 3.8 किलोमीटर होता है। इस map में आप अच्छे से देखिएगा तो यहाँ पे आपको सारे ocean एक साथ दिखेंगे। ये Pacific Ocean है, ये अटलांटिक Ocean है, ये Indian Ocean है, ये फिर पैसिफिक का ही पार्ट है, ये arctic Ocean है और ये सदर्न या Antarctic Ocean है। अगर अच्छे से आपके पास अगर map का कोई बुक है, जैसे कि ऑक्सफोर्ड का रखें या किसी दूसरे पब्लिकेशन का रखें, तो उसको अच्छे से अगर आप सामने रख के देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये जितने सारे oceans दिख रहे हैं ये सब एक दूसरे से इंटरकनेक्टेड है, सब एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। इसका मतलब है कि पूरी पृथ्वी पर सिर्फ एक ही ocean है, लेकिन फर्दर स्टडीज़ के लिए, अच्छे से उसको पढ़ने के लिए, उसके बारे में समझने के लिए हमने उसको पांच अलग-अलग हिस्सों में बांट दिया है। इस सब का लोकेशन आप ज़रूर से ध्यान रखेंगे क्योंकि अब एक एक करके हम लोग पढ़ने जा रहे हैं सबके बारे में। सबसे पहला आता है पैसिफिक। तो इसके बारे में आपको पता ही है सबसे बड़ा है, कहाँ पे स्थित है, तो ये एशिया कॉन्टिनेंट है, ये ऑस्ट्रेलिया है, ये North America and South America है। मतलब एशियन, ऑस्ट्रेलियन और नॉर्थ अमेरिका, साउथ अमेरिका, इन महादेशों के बीच में Pacific Ocean है। ठीक है, इस बात का हमेशा आप लोग ध्यान रखिएगा कि किस कॉन्टिनेंट के बीच में है। और अगर कॉन्टिनेंट से रिलेटेड वीडियोस को आप देखना चाहते हैं तो map का मेरा फर्स्ट लेक्चर देखिए, आप यूट्यूब के हमारे चैनल पर ढूंढ सकते हैं या इस वीडियो के लिंक, सब्सक्रिप्शन के लिंक भी आपको यहाँ पे दे दिए जाएंगे। अगर इसके एरिया की बात की जाए तो इसका जो एरिया है टोटल वो seven, sixteen crore eighty seven lakhs twenty three thousand square kilometre है, जो बहुत बड़ा एरिया होता है। इसकी औसत गहराई three thousand nine hundred seventy metres है, उनतालीस सौ सत्तर मीटर है। कोस्ट लाइन मतलब होता है इसकी तटरेखा की लंबाई, तटरेखा दैट मीन्स कि ये, ये तटरेखा है। तो इसकी कोस्ट लाइन की जो डेप्थ है, सॉरी, टोटल लेंथ है वो one lakh thirty five thousand six hundred sixty three kilometre से। शेप कैसा है Pacific Ocean का, शेप कैसा है? तो कुछ यहाँ से है ऐसे, ये क्या शेप बन रहा है बताओ आप मुझे? ट्रायंगुलर शेप बन रहा है, इसीलिए इसका आंसर होगा कि प्रशांत mahasagar का जो शेप है वो त्रिभुजाकार है। पृथ्वी की सबसे गहरी जगह, सबसे गहरी खाई, एक क्वेश्चन बराबर पूछा जाता है, बहुत फेमस क्वेश्चन है, तो आपका आंसर होता है, आपको याद भी होगा, मेरियाना ट्रेंच, मेरियाना गर्त। कहाँ पे है? तो प्रशांत mahasagar में है और कुछ इस साइड में है, जहाँ पे मैं कलर कर रहा हूँ ना, राउंड लगा रहा हूँ, कुछ इस तरीके से इधर है। इसकी गहराई कितनी है? तो 11,034 मीटर से। और साथ साथ आप दूसरे सोर्स को रेफ़र कर रहे हैं, जैसे कि आप विकिपीडिया पे देख रहे हैं या फिर इंसाइक्लोपीडिया से जाना चाहते हैं या ब्रिटेनिका पे देख रहे हैं, तो अलग-अलग सोर्स पे इसका वैल्यू जो है, डेटा का जो टोटल एग्जैक्ट मान है वो अलग-अलग आपको देखने को मिल सकता है। और ध्यान रखिएगा, मेरियाना ट्रेंच ऑप्शन है तब तो आपका आंसर हो गया, लेकिन अगर मेरियाना ट्रेंच नहीं है तो आपका आंसर होगा चैलेंजर डीप, क्योंकि चैलेंजर डीप जो है वो मेरियाना ट्रेंच का ही एक हिस्सा है, मेरियाना गर्त का ही सबसे गहरा हिस्सा है। आगे है अटलांटिक Ocean. तो इसको मैप में अच्छे से पहले देख लेते हैं। ये है नॉर्थ अमेरिका, ये है साउथ अमेरिका, ये यूरोप है और ये अफ्रीका है। तो इसका मतलब है कि नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका इसके एक तरफ है, दूसरे तरफ यूरोप और अफ्रीका है। इनके बीच का जो पूरा पूरा जगह है वो अटलांटिक Ocean है। इसकी शेप की बात करें तो देखिएगा ध्यान से, कुछ ऐसे अटलांटिक शेप Ocean है ऐसे। ये कौन सा शेप है? तो ए बी सी डी का एस है, बिल्कुल उसी की तरह दिख रहा है। इसका मतलब ये एस शेप्ड होता है। इसकी अगर एरिया की बात करें तो वो eight crore fifty one lakhs thirty three thousand total इसकी एरिया है। और अगर एवरेज डेप्थ औसत गहराई की बात करें तो थ्री थाउजेंड थ्री हंड्रेड मीटर, मतलब तैंतीस सौ मीटर इसकी औसत गहराई है। इसकी सबसे अगर गहरी जगह की बात करी जाए, सबसे गहरा जगह किसका? पूरे पृथ्वी का नहीं, वो तो मेरियाना ट्रेंच है, सिर्फ अटलांटिक Ocean का, तो वो है मिलवाके डेप्थ, जिसकी गहराई 8380 मीटर्स है उसकी गहराई।
अब आता है अपना प्यारा इंडिया। यहाँ देख रहे हैं आप map में, ये हमारा प्यारा भारत है और इसके नीचे जो पूरा पूरा ये आपको ocean दिख रहा है ना, ये है Indian Ocean. आपको पता होगा कि दुनिया का सिर्फ इकलौता ऐसा ocean है, mahasagar है, जिसका नाम किसी कंट्री के नाम पे रखा गया है। इंडिया के नाम पे इसका नाम Indian Ocean रखा गया है। अगर इसके शेप की बात करें तो आपको यह इसका शेप कोई प्रॉपर दिख नहीं रहा होगा। अगर इसकी कोस्ट लाइन की बात की जाए, उसके तट रेखा की बात की जाए, तो उसकी लंबाई 66,526 किलोमीटर है। औसत गहराई जो है वो इसका 3960 मीटर है, उनतालीस सौ साठ मीटर है औसत गहराई। और टोटल एरिया की बात करी जाए तो seven crore five lakh sixty thousand square kilometre इसका एग्जैक्ट एरिया है। ध्यान रखिएगा कि आपसे कभी-कभी क्वेश्चन आता है कि कौन से mahasagar को अर्ध mahasagar भी कहा जाता है, तो आपका आंसर होगा Indian Ocean, हिंद mahasagar. इसको अर्ध mahasagar भी कहा जाता है। इसके सबसे गहरे जगह की अगर बात करते हैं तो वो जावा ट्रेंच है। जावा ट्रेंच मतलब जावा गर्त, और उसमें भी स्पेसिफिक लोकेशन को जानना चाहते हैं तो जावा ट्रेंच का सुंडा डीप, याद रखिएगा, जावा ट्रेंच का सुंडा डीप सबसे गहरा जगह है, जिसकी गहराई कितनी है तो 7450 मीटर्स है। और क्वेश्चन जब भी करने जाइएगा तो देखिएगा कि ऑप्शन में सुंडा डीप है या जावा ट्रेंच है। सुंडा डीप है दैट इज़ ओके, और अगर सुंडा डीप नहीं है तो जावा ट्रेंच आपका आंसर होगा। ध्यान रखिएगा जावा ट्रेंच या सुंडा डीप सिर्फ Indian Ocean का सबसे गहरा जगह होता है। आगे चलते हैं सदर्न या Antarctic Ocean के बारे में। तो ये Antarctica है, कॉन्टिनेंट है, मैंने बताया ही था डिस्क्रिप्शन में आपको कॉन्टिनेंट का जो मैंने चैप्टर का जो वीडियो बनाया है उसका आपको लिंक मिल जाएगा, आप देख सकते हैं अगर आपने नहीं देखा है तो। और इसके आसपास में जो ये सी दिख रहा है ना, ये पूरा पूरा एक ocean दिख रहा है, पूरा एक वाटर बॉडी दिख रहा है, इसी को बोलते हैं सदर्न या Antarctic Ocean. इसको कई बार ocean में कैटेगराइज भी नहीं किया जाता है क्योंकि ये अटलांटिक Ocean, Pacific Ocean और Indian Ocean, इन तीनों से मिलके बना होता है। प्रशांत mahasagar, हिंद mahasagar और अटलांटिक mahasagar से ये मिलके बना होता है। अगर इसकी एरिया की बात करी जाए तो two crore nineteen lakh sixty thousand square kilometre इसके टोटल एरिया है। इसकी एवरेज डेप्थ थोड़ी ज़्यादा है और सबके कंपैरिजन में, वो 4500 मीटर है, 4500 मीटर थोड़ी इसकी गहराई है। कोस्ट लाइन तट रेखा की बात करी जाए तो ये पूरा आप देख रहे हैं ना, इस कॉन्टिनेंट के जो चारों तरफ का जो लाइन दिख रहा है तटरेखा है इसका, और इसकी जो टोटल, अ, लंबाई है वो 17,968 किलोमीटर है। और कहीं-कहीं आप मैंने पहले ही बताया था कि इसको ocean के रूप में कैटेगराइज किया भी नहीं जाता है, कहीं-कहीं सिर्फ चार ocean ही कहा जाता है। इसका जो सबसे डीपेस्ट, सबसे जो गहरा जगह है उसका नाम है सैंडविच ट्रेंच। हाँ जी, जो सैंडविच खाते हैं ना उसी के नाम पे है सैंडविच ट्रेंच इसका नाम है। जो इसकी गहराई कितनी है तो 7236 मीटर्स इसकी गहराई है। नेक्स्ट देखते हैं arctic Ocean. तो आपको पता है, अगर मैं थोड़ा सा बैक हो जाऊं Antarctica के बारे में, तो ये आपको पता है कि अर्थ के कौन से पोल पे है, सदर्न पोल पे है, दक्षिणी ध्रुव पे है। याद रखिएगा ये बिल्कुल ये सदर्न पोल है अर्थ का, ये पृथ्वी का दक्षिणी ध्रुव है। वहीं अगर arctic की मैं बात करूं तो ये नॉर्थ पोल पे है, ये उत्तरी ध्रुव पे है बिल्कुल, ठीक है, नॉर्थ पोल पे पूरा पूरा फैला हुआ है। और चाहे arctic हो या Antarctica हो, दोनों हमेशा बर्फ़ से ढके होते हैं, क्योंकि वहाँ का जो टेम्परेचर होता है वो हमेशा नेगेटिव ही होता है। अगर इसके एरिया की बात करी जाए तो इसका एरिया लगभग one crore fifty five lakhs fifty eight thousand square kilometres है और इसकी एवरेज डेप्थ बहुत ही कम है, 987 मीटर के आसपास में। फिर से मैं बता रहा हूँ, अगर अलग-अलग सोर्स को आप रेफर करिएगा तो हो सकता है कि डेटा में थोड़ा सा वेरिएशन आपको देखने को मिले। अगर कोस्ट लाइन तट रेखा की बात करी जाए तो कंपेरेटिवली थोड़ा ज़्यादा है, 45,389 किलोमीटर इसका तट रेखा की टोटल लंबाई है। और सबसे जो गहरी जगह है किसका, arctic Ocean का, उसकी गहराई कितनी है तो उसकी गहराई है 5502 मीटर्स। और ध्यान रखने वाली बात है कि arctic Ocean पूरे दुनिया का सबसे छोटा mahasagar है, arctic mahasagar सबसे छोटा है, ठीक है। ये रहा टोटल हमारे oceans के बारे में। होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। Thank you for watching this lecture, thank you very much.